हाँ जी नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की स्टूडेंट बात करेंगे RPSC के द्वारा वैकेंसी जारी की है। जी हाँ दोस्तों, थंबनेल में आपने देख लिया RPSC द्वारा 2nd ग्रेड की वैकेंसी जारी की गई है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हो, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों RPSC के द्वारा संस्कृत विभाग के अंदर 2nd ग्रेड की वैकेंसी जारी की गई है। दोस्तों अभी यह Notification जारी हुआ है 31 तारीख, यानी आज ये Notification जारी हुआ है। कुल कितने पद है इसके बारे में आपको बता दूं दोस्तों, कुल 347 पदों पर ये वैकेंसी आई है। जी हाँ दोस्तों, 347 पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। दोस्तों संस्कृत विभाग के अंदर ये वैकेंसी है। जल्दी सामान्य विभाग में भी जल्दी वैकेंसी आने वाली है दोस्तों, क्योंकि जो सरकार है नई वैकेंसी यहाँ पे जारी करने वाली है इन दिनों के अंदर। ये काफ़ी सारी भर्तियाँ जो सारे टीचर के 1st grade, 2nd grade, 3rd grade और अन्य जो भर्तियाँ हैं इनका जो है वैकेंसी यहाँ कैलेंडर यहाँ पे जारी किया जाएगा, Notification यहाँ पे जारी किया जाएगा। संस्कृत विभाग में अभी 343 पदों पर वैकेंसी आई, इससे पहले भी अभी संस्कृत विभाग में वैकेंसी आई है, तो आज ये 2nd ग्रेड में आई है वैकेंसी। कुल कितने पद है दोस्तों? 347 पद है। RPSC की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आपको ये है Notification मिल जाएगा। RPSC की आप ऑफिशियल वेबसाइट पर Notification मिल जाएगा। मेन मेन जो बातें हैं वो आपको मैं बता देता हूँ, बाकी आप Notification ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप चेक कर सकते हैं। इसका संस्कृत विभाग का जो है Notification यहाँ पे जारी हुआ है दोस्तों, 347 पद है। अब इसके बारे में बता दूँ कि कब से इसके आवेदन शुरू होंगे, इसके बारे में आपको उससे चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। ये यहाँ पे दी गई है इसकी शैक्षणिक योग्यता, यानी उसकी जो है क्या डिग्री है वो उसका आपको क्वालिफिकेशन जो है वहाँ पे यहाँ पे दी गई है। उक्त पदों की अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता, अर्हता के अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित हुआ है, यानी फाइनल ईयर में जो स्टूडेंट बैठा हुआ हो, परीक्षा के अंदर शामिल हुआ हो, वो अभ्यर्थी इसके अंदर आवेदन कर सकता है दोस्तों। इसका पे मैट्रिक्स लेवल यहाँ पे 4200 दिया गया है। सरकार के नियमानुसार जो है वो दिया जाएगा मासिक वेतन। आयु सीमा दी गई है 1/7/2024 को न्यूनतम 18 वर्ष एवं अधिकतम 40 वर्ष से कम होना चाहिए। ये इसकी जो है आयु सीमा है। उम्र के अंदर छूट वगैरह जो है आपको सरकार के जो नियम है वो उसके अंदर उसके आधार पे जो दी गई है छूट है, ये कैटेगरी वाइज यहाँ पे डिटेल दी गई है। इसके अलावा इसके जो आवेदन है वो आपको मैं बता दूँ कब से शुरू है दोस्तों। चयन प्रक्रिया आपको लिखित यानी लिखित ऑब्जेक्टिव और क्वेश्चन होंगे उस आधार पर होगी। परीक्षा का स्थान एवं माह, परीक्षा स्थान व तिथि के संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। परीक्षा योजना व पाठ्यक्रम, प्रतियोगिता परीक्षा संबंधित सेवा नियम के नियम 21 के अनुसार आयोजित की जाएगी। उक्त नियम में उल्लेखित परीक्षा के योजना अनुसार वस्तुनिष्ठ रूप में ली जाएगी, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप में इसके क्वेश्चन होंगे दोस्तों, वो तो सबको पता है एग्जाम किस प्रकार आता है। इसके अलावा आवेदन की प्रक्रिया है वो यहाँ पे 6 फरवरी से स्टार्ट है, 6 मार्च तक इसके ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ऑफलाइन आवेदन इसके स्वीकार नहीं किए जाएंगे। RPSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके इसका आवेदन कर सकते हैं, खुद भी आवेदन कर सकते हो एस ओ सी I D के माध्यम से या ई मित्र के माध्यम से भी आप भर सकते हैं, जिससे आपको अच्छा लगे उस प्रकार आप भर सकते हैं। यानी 6 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक इसके ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाएंगे दोस्तों। ये पूरा जो है ऑफिशियल Notification यहाँ पे जारी किया गया है, आप इसको पढ़ लेना दोस्तों। शुल्क यहाँ पे जो है बताया गया है, सामान्य अनारक्षित पिछड़ा वर्ग के क्रिमिनल, अति पिछड़ा वर्ग के क्रिमिनल अभ्यर्थी छः सौ रुपये है। अनुसूचित जाति जनजाति के अभ्यर्थी के लिए चार सौ रुपये, आर्थिक रूप से कमजोर शहरी क्षेत्र के स्टूडेंट के यहाँ पे चार सौ रुपये यहाँ पे शुल्क दिया गया है दोस्तों। तो ये फीस के बारे में डिटेल आ गई। कुल पद कितने हैं, पेपर का पैटर्न यहाँ पे दिए गए, दो पेपर है यहाँ पे, पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड। दो सौ मार्क्स का फर्स्ट पेपर है और तीन सौ मार्क्स का यहाँ पे जो है थर्ड पेपर है यहाँ पे दोस्तों। तीन सौ मार्क्स का जो है थर्ड पेपर यहाँ पे दिया गया है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ए पार्ट तीन सौ नंबर का है, बी पार्ट भी यहाँ पे तीन सौ मार्क्स का यहाँ पे दिखाया गया है दोस्तों। इसके बाद आप ऑफिशियल Notification पढ़ सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर, ये पूरा Notification जारी हो गया है। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को जरूर लाइक करें। जल्दी नई भर्ती आने वाली है, उनके बारे में आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दी देगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।